कौन से फाइटर जेट कौन सी बातें हाँ पीछे छोड़ जाएगा।
सबको तो ये पीछे छोड़ रहा है भाई साहब। और मज़े की बात यह कि ये इतना महंगा भी नहीं, सस्ता भी पड़ जाता है। और दूसरे।
बिल्कुल बिल्कुल।
स्वागत है आप सभी का Latest Reaction Mix के एक और नए video में। तो दोस्तों, khan sir का बहुत ही दिनों बाद नया video आया है, तो उसी पे आज हम mix reaction देखने वाले हैं। तो आज के video में khan sir tapas drone जो इंडिया ने बनाया है उस उसके बारे में बताने वाले हैं, कौन कौन सी टेक्नोलॉजी इसमें यूज़ की गई है और वो कैसे काम करेगा। और ये शायद DRDO और HAL ने मिलके बनाया है। तो देखते हैं आज का mix reaction.
जय हिंद। देखिए DRDO द्वारा विकसित tapas Drone के बारे में समझते हैं।
जय हिंद khan sir.
ये पहले सर्वेलांस ड्रोन था, अब इसे हमला करने के लिए तैयार कर दिया गया है। ये अभी बेंगलोर में हो रहे एयर शो का ऊपर से एरियल सर्वेलांस किया है। इसका नाम तपस है। तपस का फुल फॉर्म होता है tactical airborne platform for aerial surveillance.
Platform
तो टैक्टिकल का मतलब होता है कि बहुत ज्यादा दूरी नहीं, कम दूरी तक के लिए ये होता है। छोटे हमले को अक्सर लोग टैक्टिकल के नाम से हम लोग इसे जानते हैं।
हम्म करीब के ही टारगेट को चेक करते हैं।
इसकी विशेषताओं के बारे में समझते हैं। ये एक्चुअल एक सर्वेलांस ड्रोन के रूप में इसे विकसित किया गया था, लेकिन अब इसे आर्मर ड्रोन के तौर पर तब्दील कर दिया गया। अमेरिका भी प्रेडिटर जो ड्रोन बनाया था वो पहले सर्वेलांस के लिए बनाया था, निगरानी के लिए।
हमला भी कर सकते हो, डिफेंड भी कर सकते हैं।
अब उसको क्या कर दिया, उसमें मिसाइल वगैरह लगा के हार्ड पॉइंट जोड़ के उसे घातक हथियारों से लैस कर दिया। आज दुनिया में सबसे ज्यादा तबाही वही मचा रहा है। तो ये जो हम लोग का tapas drone है, rustom 2 का ये एडवांस वर्जन है, तो ये अब हमला करने के लिए भी तैयार रहेगा। इसे DRDO ने विकसित किया और बनाने की जिम्मेदारी HAL Hindustan aeronautics limited को दे दिया।
मेड इन इंडिया टेक्नोलॉजी भी हमारी है,
वो अपनी प्रोडक्शन फैसिलिटीज में इसका विकास करेगी और तेजी से इसे आगे बढ़ाएगी। इसके नंबर मतलब आर्मी, एयरफोर्स, नेवी सबके लिए इसका प्रोडक्शन को आगे बढ़ाया गया।
बहुत अच्छी बात।
लगभग 76, 74 के आसपास में इसका नंबर को अभी ए, मांगा गया है, हालांकि और इसके नंबर्स को बढ़ाया जाएगा। शुरुआती परीक्षण इसका कर्नाटक में हुआ था।
हाँ, ये 75 तो इतने ज़्यादा नहीं है।
कर्नाटक के शुरुआत में इसका कोलार में परीक्षण हुआ। दूसरा परीक्षण जो पूरा बढ़िया से ट्रायल किया गया वो चित्रदुर्ग में। ये अक्सर क्वेश्चन पूछेगा चित्रदुर्ग कहाँ है, कर्नाटक में। हालांकि पहले भी मिसाइलों के परीक्षण के लिए हमारे पास उड़ीसा का व्हीलर द्वीप, जिसका नाम चांदी ये कलाम द्वीप हो गया, उसके ऊपर है चांदी चांदीपुर और यहाँ पोखरन।
हाँ,
ये चार जगह याद रखिएगा मिसाइलों के परीक्षण के लिए यह जगह है।
ओके।
इसके बारे में अब समझते हैं।
पाकिस्तान भी तो है
देखिए इसकी लंबाई जो है वो 31 फीट है, इसकी लंबाई को 31 फीट रखा गया है, जबकि इसके डैनो की चौड़ाई को 67 फीट रखा गया है।
टेस्ट करने के लिए।
यानी इसका डैना जो है विंग स्पैन ज्यादा है। जितना ज्यादा विंग स्पैन रहेगा वो हवा में उतना ज्यादा स्टेबल रहेगा, वो कोई भी चीज स्टेबल स्टेबिलिटी उसकी बढ़ जाती है।
विंग स्पैन ज़्यादा। हम्म
इसमें टर्बोप्रॉप टाइप के इंजन लगे गए हैं जिसके फैन बाहर होते हैं। टर्बोप्रॉप इंजन के फैन क्या होते हैं, बाहर रहेंगे। इसमें तीन ब्लेड दिए गए हैं घूमने के लिए, जबकि तुर्की का जो टीबी टू ड्रोन था उसमें दो ही विंग्स थे, दो ही फैन है घूमने के लिए, इसमें तीन फैन है। जो तुर्की ने पूरी दुनिया में हल्ला कर दिया कि उसी का ड्रोन सबसे बढ़िया है, उसका जो ड्रोन है उसमें दो ही विंग लगे हुए हैं। हम लोग का जो ड्रोन है उसका जो इंजन है वो ज्यादा पावरफुल है, वो तीन टर्बो ब्लेड है उसमें 130 किलोवाट ये जनरेट करेगा, इतना इसका पावर है।
हाँ, इसलिए तीन ब्लेड लगाए हैं। एक सौ
जबकि तुर्की का जो टीबी टू ड्रोन था वो 75 किलोवाट ही जनरेट करता था। ये तुर्की का यही ड्रोन है जो अजरबैजान की लड़ाई में पूरी तरह से तख्ता पलट कर दिया था, या आर्मे ये यूक्रेन की सेना का पूरा मदद किया था यही टीबी ड्रोन ड्रोन।
तक। <laughs>
इस ड्रोन की जो सर्विस सीलिंग है, जब ऊंचाई होती है उसे सर्विस सीलिंग टेक्निकल भाषा में बोला जाता है, पैंतीस हजार फीट है।
हम्म।
पैंतीस हजार फीट पे कमर्शियल जहाज उड़ते हैं।
पैंतीस हजार प्लेन की हाँ कमर्शियल प्लेन पे है।
इसका मतलब ये जहाज की हाइट पे उड़ेगा, छोटे मोटे चीज नीचे से पकड़ भी नहीं पाएंगे। यहाँ पे इंडोरेंस जो है इसमें कितने देर तक उड़ सकता है, ये तो अट्ठारह घंटे की इसकी इंडोरेंस क्षमता है।
हम्म।
रेंज जो है ये एक हजार किलोमीटर तक जाकर हमला कर सकता है।
पैंतीस हजार फीट अठारह घंटे हजार किलोमीटर रेंज।
यहाँ पे इसकी रफ्तार साढ़े तीन सौ किलोमीटर प्रति घंटा बताई गई है। यहाँ पे अभी इसकी रफ्तार इंजन और स्मूथ होंगे। इसके खाली वजन, केवल मतलब जो जहाज का वजन है, इस ड्रोन जो है, इस ड्रोन का अकेले वजन अठारह सौ केजी है, लेकिन यह ले जा सकता है साढ़े तीन सौ केजी का पेलोड।
ओहो।
यहीं से इसकी एडवांसमेंट चालू होती है कि साढ़े तीन सौ केजी के हथियार को ये ले जा सकता है।
हाँ मिसाइल्स वगैरह ले जा सकता है।
जबकि तुर्की का जो टीबी टू ड्रोन था वो महज डेढ़ सौ केजी के ही वजन को ले जा सकता था।
हम्म।
डेढ़ सौ केजी में वो दो से तीन मिसाइलें ही ले जा सकता था, जिस वजह से उसे बार बार वापस आना पड़ता था।
डबल से भी ज़्यादा है दो सौ के जी ज़्यादा है।
दूसरा, ये एक राफेल में मतलब पचास राफेल खरीद, इसको एक राफेल में ये पचास ठो आ जाएगा, और तगड़ा इतना खतरनाक जिसका कोई अभी रेट डिस्क्लोज नहीं होता है ये डिफेंस के चीजों की, इसलिए हम लोग इसका अंदाजा लगा सकते हैं, लेकिन ये बहुत सस्ता होता है, इसका रेट अभी किसी को एक्चुअल नहीं पता होता।
हम्म।
तो साढ़े तीन सौ केजी का ये हथियार ले जा सकता है, टीबी टू ड्रोन से ज्यादा ले जा सकता है।
हम्म। एंड मेड इन इंडिया है तो सस्ता ही होगा।
हालांकि तुर्की भी अपने ड्रोन्स को एडवांस कर रहा है।
<laughs>
इन ड्रोनों में हार्ड पॉइंट लगाए जाएंगे, चार हार्ड पॉइंट्स लगाए जाएंगे, दो इस विंग्स पे, दो इस विंग्स पे। हार्ड पॉइंट उसे कहते हैं जहां पर हम हथियारों को अटैच कर सकते हैं। तो इसमें चार हार्ड पॉइंट लगा दिए जाएंगे जहां से हम हथियारों को अटैच कर सके और फिर उससे हम लोग फायर कर सकते हैं।
हाँ मिसाइल्स अटैच कर सकते हैं। बिल्कुल।
ये ड्रोन ज्यादातर काम आते हैं टैंक्स वगैरह को उड़ाने के लिए यहाँ पे, और हम लोगों ने टैंक को उड़ाने के लिए पहले से ही ऑलरेडी मिसाइल डेवलप कर लिया है, Helina missile. Helina missile tanks के लिए एकदम घातक साबित होती है।
वो भी मेड इन इंडिया है।
अब हेलिना मिसाइल अकेले का वजन पचास केजी है, एक हेलिना मिसाइल का वजन पचास केजी है।
हम्म।
तो अगर हम सात ठो हेलिना मिसाइल लाद देते हैं तो साढ़े तीन सौ केजी टोटल वेट हो जाता है।
अगर चार ले जाए।
और आपको पता है कि इसकी क्षमता ही जो है वो साढ़े तीन सौ केजी उठाने की है, यानी हम लोग एक साथ सात हेलिना मिसाइल छोड़ सकते हैं।
हम्म। लेकिन मिसाइल लगाने के तो चार ही स्पेस है।
यानी वो करोड़ों का टैंक भेजो, हम यहां से ड्रोन भेजते रहेंगे। युद्ध नीतियां बदल चुकी हैं।
<laughs>
यूक्रेन की लड़ाई और आर्मेनिया और अजरबैजान की लड़ाई ने यह साबित कर दिया कि अब जिनके पास ड्रोन टेक्नोलॉजी बेहतरीन है वही आगे निकलेगा। अब देखिए, ईरान जैसा छोटा देश जो डिफेंस के मामले में आत्मनिर्भर नहीं था, वह छोटा देश ईरान भी रूस को ड्रोन दे रहा है कि हमारे ड्रोन से आप यूक्रेन में मारिए।
आज वो भी ड्रोन बना रहा है। बिल्कुल।
तुर्की जो भी हथियार के निर्यात में उतना नहीं प्रसिद्ध था, लेकिन उसने भी यूक्रेन को दिया मारने के लिए, और ये ड्रोन तख्ता पलट कर दिए, पूरी तरह से माहौल बदल दिए। ये ड्रोन बहुत सस्ते होते हैं, मेन लड़ाई इसी चीज की, बहुत सस्ते होते हैं। यहाँ पर ड्रोन में कोई पायलट नहीं बैठता, इसलिए ह्यूमन कैजुअलिटी का कोई बात नहीं होता है।
हम्म। हाँ ह्यूमन बिल्कुल।
तो ये आर्मर ड्रोन अब हो जाएगा, ये टीवी ड्रोन, और सात मिसाइलों को ले जा सकता है। और टैंक का हाल ये हो जाता है, देख सकते हैं यहाँ पर।
<laughs>
इसमें अलग तरह का नेविगेशन सिस्टम जोड़ा गया है।
टैंक डिफेंड भी नहीं कर सकता ना इसको।
दुनिया के जितने ड्रोन हैं, मतलब ज्यादातर ड्रोन जैसे टीबी टू ड्रोन हो गया और ईरान का ड्रोन हो गया, ये जीपीएस का प्रयोग करते हैं और जीपीएस की कंट्रोलिंग अमेरिका के पास है।
हम्म।
तो हम अपना आंख अमेरिका को नहीं दे सकते हैं। तो भारत ऐसा है कि क्योंकि हमारे पास इसरो ने गगन सैटेलाइट सिस्टम छोड़ दिया, तो ये उस ड्रोन को <laughs> रास्ता दिखाने का काम गगन करेगा। और गगन ऑलरेडी ट्रस्टेड है, हमारी नेवी यूज करती है, एयरफोर्स पहले से यूज कर रही है, जहाज हमारे इंडिया में जितने उड़ते हैं वो गगन को यूज करते हैं।
हाँ। तो हम सैटेलाइट भी हमारा जीपीएस सिस्टम भी हमारा होगा तो अच्छी बात है ये।
जितने भी ट्रेन वगैरह का एग्जैक्ट लोकेशन के लिए भी हम लोग गगन का ही प्रयोग करते हैं। तो ये गगन सैटेलाइट हम लोग का है, तो हमारे इसके ऊपर कंट्रोल है, इससे इसका प्रयोग करना ज्यादा सही है और ये पूरी तरह से भारत की निगरानी देता है।
वाह। आत्मनिर्भर भारत। हम्म।
तो अब हम लोग कहीं पे भी हमला करने के लिए जीपीएस पे डिपेंडेंट नहीं है, ये पूरी तरह से गगन ड्रोन सिस्टम से ऊपर का इसका एंटीना सिग्नल ले लेगा और कहां क्या चीज हो रहा है सब कुछ पता कर लेगा। इवन की ये आपस में लिंक भी होते हैं, अगर कोई कमर्शियल जहाज जा रहा है, इसको कुछ दिखाई दिया तो ये गगन को बता देगा, वो बता देगा ड्रोन को यहाँ पे। तो इन, इन आपस में इंटरचेंज होने से रियल टाइम डाटा इजी पता चल जाएगा कहाँ हमला करना है कहाँ नहीं।
क्या बात है। टेक्नोलॉजी। हम्म एक्सीडेंट्स नहीं होंगे इससे।
अब जीपीएस में कोई डाटा मिल रहा है वो देर से मिलेगा। जैसे अगर किसी को बता दिया कि लखनऊ के ऊपर से एक जहाज जा रहा है, आधा घंटा बाद हम ये सूचना देंगे कि लखनऊ से जहाज जा रहा है, तो, तो जहाज पता नहीं कहाँ जा चुका रहेगा आधा घंटा में।
हम्म।
तो हमें जो भी जानकारी चाहिए रियल टाइम पे, अभी वो जहाज पिन पॉइंट कहाँ है, तो रियल टाइम डेटा के लिए हमारा गगन सिस्टम बहुत जरूरी है।
रियल टाइम लाइव लोकेशन चाहिए ना।
और ये आपस में इंटीग्रेटेड है, सारी सिस्टम आपस में एक दूसरे से इंटीग्रेट है, जिससे हमें रियल टाइम डाटा लेने में ईजी होगा।
ज़बरदस्त।
इसमें नेविगेशन सिस्टम में दुनिया का सबसे एडवांस नेविगेशन सिस्टम डाला गया है यहाँ पे। इसके कैमरे में बिल्कुल एचडी क्वालिटी को, लेकिन एचडी क्वालिटी ये देखने के काम में आता है।
क्या बात है।
युद्ध में कितना अच्छा देखते हैं ये मतलब नहीं, जब दुश्मन को देख लेंगे तो आप भी दुश्मन को मार देंगे और दुश्मन भी आपको मार देगा।
<laughs>
या सारी लड़ाई आज बियॉन्ड विजुअल रेंज है, हमारे नजरों से दूर की लड़ाई हो गई है, छुप के लड़ाई हो गई है, अंधेरे में हो गई है।
हम्म।
तो अब वो एचडी एचडी काम नहीं आने वाला लड़ाई में, अब टेक्नोलॉजी काम आएगी। तो उसमें क्या काम आएगा, देखिए नाइट विजन यहाँ नीचे सर्वेलांस के लिए लगाया गया है, इसमें नाइट विजन भी दिए गए हैं और साथ में इसमें थर्मल कैमरा भी दिए गए हैं।
इंफ्रारेड होगा नाइट विजन।
देखिए नाइट विजन होता है कि हमें अंधेरे में देखने की सहूलियत दे देता है नाइट विजन, जबकि थर्मल कैमरा ऐसा नहीं होता है।
हम्म। अंधेरे में। हम्म।
थर्मल कैमरा हम गर्मी को भांपता है, कहाँ का टेम्परेचर ज्यादा है उसको गर्म करके दिखाता है। जैसे ये हिरन है, इनका टेम्परेचर ज्यादा था तो इनको इस कलर से दिखा दिया, बाकी के पेड़ पौधों का टेम्परेचर कम था तो उसको अलग कलर से दिखाया।
अगर घर में भी छुपे हो तो उसको भी आप देख सकते हो।
तो ये होता है थर्मल कैमरा और ये होता है नाइट विजन।
हम्म।
आम अमूमन ऐसा लगता है कि जब नाइट विजन कैमरा है ही है तो थर्मल की जरूरत क्या है।
थर्मल।
देखिए नाइट विजन से अच्छा थर्मल होता है।
हम्म।
रीजन क्या है, अगर इन हिरन को ऊपर एगो तिरपाल ओढ़ा देते हैं या चादर से ढक देते हैं, या हिरन के जगह अगर फौजी रहते हैं ढक लेते हैं अपने आप को, तो नाइट विजन उसे नहीं देख पाएगा कि इसके अंदर आदमी है।
तो आप देख नहीं सकते हैं।
और यही काम आ जाता है थर्मल कैमरा।
लेकिन थर्मल उसको डिटेक्ट कर लेगा।
अगर आप इनके ऊपर चादर से ढक भी देते हैं तो इनके बदन की गर्मी थोड़ी ना खत्म हो जाएगी, तो ये गर्मी को पहचानता है।
हम्म हम्म
इसलिए थर्मल कैमरा ज्यादा अच्छा होता है ये क्या नाम है डिफेंस के मामले में नाइट विजन से।
हम्म नाइट विजन से।
लेकिन कब किसकी जरूरत पड़ रही है, तो नाइट विजन में भी देख लेगा, दिख रहा है, थर्मल में भी देख रहा है, एकदम एक्यूरेट पता चल जाएगा।
हम्म
तो ये दोनों सिस्टम इसमें लगा के दिया गया है हमारे तपस ड्रोन में।
और बैकअप तो हमेशा ही होना ही चाहिए।
निगरानी इसके जो नेविगेशन सिस्टम है ये बहुत बेहतरीन है। इसके अलावे अब देखिए, हमको जब आसमान में कोई चीज उड़ रही होती है तो हमें चाहिए थर्मल कैमरा क्या करता है कि छोटी सी छोटी चीजों को दिखाने लगता है कि हाँ मुंह, यहाँ नाक के पास का टेम्परेचर ज्यादा है, हथेली का टेम्परेचर कम है, माथा का ज्यादा है, तो कई कलर से दिखाने लगता है, इससे कंफ्यूजन होने लगता है।
हाँ वो कलर उसका डिफरेंट होता है।
इसलिए उससे बेटर है infrared sensor, IR sensor, infrared, I infrared infrared system.
हम्म
Infrared system में क्या होता है कि इसमें कंप्यूटर में सेव कर दिया जाता है कि ज्यादा टेम्परेचर को दिखाना है, बाकी को काला कर देना है। तो अगर इसमें सेट कर देंगे कि 400 डिग्री सेल्सियस को दिखाना है, तो देखिए कोई भी जहाज चलेगा तो उसका इंजन 400 डिग्री सेल्सियस होता है। या इसमें सेट कर दीजिए इसके सिस्टम में कि 200 डिग्री सेल्सियस से टेम्परेचर ज्यादा रहेगा तो ही स्क्रीन पे दिखाना, अदरवाइज में मत दिखाना। तो इसका पूरा स्क्रीन काला दिखता है, इस टाइप का काला दिखेगा।
हम्म
लेकिन जहां टेम्परेचर ज्यादा आया 200 डिग्री सेल्सियस से, तो जहां जहां उसको ज्यादा दिखेगा वहां वहां का डिजाइन बना देगा।
वो ही अ, दिखाएगा स्क्रीन पे।
तो देखिए जहां जहां टेम्परेचर इसको ज्यादा दिखा उसका डिजाइन बना दिया, पता चल गया इस पूरा जहाज है, बाकी पूरा ब्लैक रहेगा। समझ में आ गया कि नहीं? इसमें देखिए यहाँ टेम्परेचर ज्यादा, यहाँ ज्यादा, यहाँ ज्यादा, यहाँ ज्यादा, तो उसी उसी हिसाब से बना देगा। तो इसका स्क्रीन है पूरा ब्लैक रहता है। इंफ्रारेड वाले में यही खासियत, पूरा स्क्रीन ब्लैक।
हम्म
अब जो आ गया सीधे मारो, जो आ गया मार दो यहाँ पे, तो इस पे इससे भी अटैक करने में इजी हो जाएगा।
उसको टारगेट करके मारो।
यहाँ पे देखिए इसका टेम्परेचर ज्यादा था तो पकड़ लिया, तो इंफ्रारेड।
हम्म
तो नेविगेशन की कितनी बेहतरीन व्यवस्था रखी गई, लेकिन ये सारा नेविगेशन फेल हो जाता है। जानते हैं कब? जब कोई जहाज ग्राउंड पर हो और उस ग्राउंड के जहाज का इंजन ऑफ हो, तो पकड़ना काफी मुश्किल होता है।
हम्म
तो अभी के समय में सबसे एडवांस टेक्नोलॉजी है वो है synthetic aperture radar. Synthetic aperture radar कैसे काम करता है, उस सिस्टम को भी इसमें दिया गया है, सिंथेटिक अपर्चर रडार को।
वो क्या है? कभी सुना नहीं है।
अब समझ में आता है आत्मनिर्भर का फायदा क्या होता है। ये सारा सिस्टम इसरो ने दे दिया है, सारा सिस्टम इसरो के पास है सिंथेटिक अपर्चर रडार, तो कुछ इसरो ने दे दिया, कुछ डीआरडीओ ने दे दिया, कुछ एचएएल ने दे दिया, पूरे मिलके आपस में काम करते हैं सब।
हम्म क्या बात है। हमारे यहाँ बनाने का यही फायदा है।
तो सिंथेटिक अपर्चर रडार क्या है, ये देखता ही नहीं, अंधरा होता है सिंथेटिक अपर्चर रडार, वो अंधा की तरह काम करता है। अंधा कैसे ऐसे छू छू के निशाना ऐसे छूता है, अरे क्या चीज है, ओ हो हो कोई आदमी खड़ा है, ऐसे टच कर लेता है।
हम्म ये मैपिंग करता है चीज,
वैसे ही वो वेव छोड़ता है, तरंगों को छोड़ता है। अब जैसे हमारे ऊपर कोई तरंग छोड़ेगा तो नाक से जो तरंग टकराएगी वो पहले ही चली जाएगी, जो गाल से टकराएगी वो थोड़ा बाद में जाएगी क्योंकि नाक ऊपर है गाल नीचे है। तो उसी तरह से अलग अलग जगह से टकराएगी तो अलग अलग तरंगे उठेंगी।
उसका इमेज बना देंगे।
जैसे सिंपल सी बात बताते हैं, हम आटा सान लेते हैं, ठीक है, आटा सान के अपने मुंह पे इसे चिपका देते हैं इसे, इसे। और जब इसको नोचेंगे तो मेरा थुथुर का चेहरा उस आटा में चिपक जाएगा, तो पता चल जाएगा कि हाँ इसका सही सांचा ले लिए हैं। यही काम करता है अपर्चर रडार। ये उप, जिसके ऊपर से गुजरेगा तो उसके ऊपर से पूरी तरह से वेव छोड़ देगा, ऐसे पूरा वेव छोड़ देगा और देखेगा कौन वेव कितनी ऊंचाई से टकरा के आ रहा है।
इसकी जो रेस है वो मैप कर देता है।
जैसे इधर साइड साइड में घास था, बीच में यहाँ रनवे था, तो रनवे वाला अलग आ गया, ये टैक्सी वे वाला अलग आ गया, पेड़ पौधे का अलग आ गया, तो पूरा स्कैन कर लेता है।
क्या बात है।
अब इसमें कोई छुपा रहे या नहीं, अब कोई छुपा भी रहेगा तो उसके जगह गोल बना देगा कि भैया तरंग यहाँ पहले ही आ गई है, जमीन तक नहीं गई है। तो ये सिंथेटिक अपर्चर रडार से भी इसे लैस किया गया, यानी इसमें पूरी तरह से नेविगेशन जो भी एडवांस अभी के लेटेस्ट टेक्नोलॉजी पे।
सिंथेटिक।
हालांकि इसमें हमला करने के लिए एक और लेटेस्ट टेक्नोलॉजी जोड़ा गया, laser guided system. Laser guidance system क्या होता है, देखिए तो जमीनी लड़ाई में आप फौज को नकार नहीं सकते, चाहे जितना भी टेक्नोलॉजी आ गया, फौज वहां खड़ी रहती है।
क्या क्या बाकी क्या रखा है इसमें।
कई बार फौज को दिख जाता है कि वहां दुश्मन का तोप है, वहां दुश्मन का टैंक है, वहां दुश्मन का बस जा रहा है, ट्रक जा रहा है, तो वो फोन करेंगे, अरे दुश्मन का ट्रक उधर गया है, आओ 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 आओ।
हम्म। हम्म, लेकिन उसको मार नहीं सकते।
अरे तो जहाज आएगी फिर खोजेगी किधर गया किधर गया, अरे हमको नहीं दिख रहा है, तो कहेगा दाहिने मुड़ो बाएं मुड़ो।
हाँ, पोजीशन चेंज भी हो सकती है ना।
अरे वो जहाज से कैसे देख पाएगा दाहिने मुड़ो कि बाएं मुड़ो, जहाज से दिखेगा तो कोई चीज वो उटपटांग दिखता है, समझ में नहीं आएगा। तो यही काम आता है लेजर। जैसे देखिए यहां एक आदमी लेजर मशीन लेके खड़ा रहेगा, इस साइड में लेजर मशीन लेके खड़ा हो जाएगा। ये लेजर मशीन से दुश्मन के टैंक के ऊपर वो लेजर लाइट चलाएगा। अब लेजर लाइट दिन में किसी को चला दी, दिखा दीजिएगा तो उसको क्या समझ में आएगा। तो इस बेचारे टैंक को कुछ पता ही नहीं है, दुश्मन का ये टैंक है, इसको कुछ पता ही नहीं है कि इसके ऊपर किसी ने निशाना भी लगाया है।
कुछ भी नहीं।
एक्चुअल में इस पे तो निशाना ही नहीं लगाया है उसने, तो इस टैंक के ऊपर केवल एक रोशनी छोड़ी है, लेजर की रोशनी।
हम्म।
अब ये लेजर रोशनी यहां बिखरने लगेगी, जैसे यहां बिखरेगी, अब ये तर, ये बिखरेगी तो तरंग बनेगा और इसे रडार से पकड़ लिया जाएगा कि यहां पर कोई ना कोई हलचल हो रहा है, और वह हलचल देखकर ऊपर से उड़ता हुआ ड्रोन या फाइटर जहाज आ जाएगा और वो समझ जाएगा, ओ भाई साहब हलचल कहाँ हो रही है, तो इसी पर बम गिरा दो, गिरा देगा इसी के ऊपर।
हाँ। उसको मिसाइल से या कुछ भी अटैक कर सकता है।
देखिए इसने मारा नहीं, इसने मारा नहीं, इसने केवल निशाना लगा दिया इस पर।
तो गाइड ही किया है ड्रोन को। हाँ, कहाँ पे निशाना लगाना है।
यह कैसे काम किया समझिए ध्यान से। देखिए यहां दुश्मन का एक टैंक, दो टैंक, ये तीसरा टैंक, ये आदमी तिरपाल ओढ़ के छुपा हुआ है, कैमोफ्लाज कहते हैं इसको, घास उस लगा के छुप जाते हैं।
हम्म।
और यहां से लेजर बीम छोड़ रहा है इसके ऊपर। जैसे लेजर बीम इसके ऊपर छोड़ेगा तो ये लेजर बीम जाने के बाद यहां से स्केटर्ड होकर बिखर जाएगी, जिससे यहां पर बिखरेगी तो मशीनें उन तरंगों को पकड़ लेगी, रडार इन बिखरे हुए तरंगों को पकड़ लेगा।
हम्म।
रडार जैसे ही इस बिखरे हुए तरंगों को पकड़ेगा तो हमारा ड्रोन या हेलीकॉप्टर या फिर फाइटर जहाज इस डायरेक्शन में चल देंगे कि ओ ससुरा यहीं मारो बम धड़ाम से। अब ये ड्रोन लेके पहुंच गया और नीचे से मार दिया मिसाइल, और मिसाइल जाके सीधे हिट कर देगी।
मिसाइल
इसने एक भी गोली नहीं चलाया, लेकिन इसने सारा कांड करके रख दिया।
टारगेट को ही मार देगी।
इसे कहते हैं लेजर डेजिग्नेटर। यही डिसाइड करता है कि लेजर कहां जाएगा। इसको क्या पता चलेगा, अच्छा हमारे ही ऊपर कोई लेजर लाइट इसे थोड़ा सा जला देगा तो क्या पता चलेगा, कुछ नहीं पता चलेगा।
इसकी अपनी जान भी जोखिम में नहीं डालनी पड़ती। हम्म।
लेकिन वो बिखरेगा तो रडार छोटे से छोटे चीजों को पकड़ लेता है, जिस वजह से वहां पे आके हमला किया जा सकता है। तो ये अभी की सबसे खतरनाक टेक्नोलॉजी है। देखिए यहाँ पर इसने यहाँ से लेजर लाइट इसको दिखाया, ये बेचारा चुपचाप जा रहा है, कह रहा है चलो जी वो जाइए रहे हैं, हम भी चलते हैं, तुम भी चलो। ए ससुरा तो नहीं आ गया ऊपर से, आ गया आओ। क्योंकि इसकी लेजर जहां पे निशाना लगा रही होती है ये तुरंत जानकारी सैटेलाइट को दे देती है, सैटेलाइट जहाज को दे देती है और जहाज आके इसको मार देता है।
हम्म।
तो आज का जो सिनेरियो है लड़ाई का वो कंप्लीटली चेंज हो चुका है।
उसको टारगेट पे आके मार देती है।
तो tapas drone अब सर्वलांस नहीं रह गया, बल्कि अब यह हमला करने के लिए तैयार हो गया है।
चेंज हो ऑफेंस भी कर।
देखिए, एक बहुत ही एडवांस टेक्नोलॉजी है, वो किसी को बेचने की ज़रूरत नहीं है।
हाँ वो तो है वैसे।
ये भी है कि आपकी इतनी सुपीरियर टेक्नोलॉजी है, कुछ तो ऐसी बातें हैं जो आपके पास ही होनी चाहिए, आप किसी को ना बेचिए। ये तो बहुत सुपीरियर लग रहा है, इट्स वेरी गुड।
वो हम कोई वो है फिर फिर मत बेचो।
मगर यही है कि अगर मार्केट में ऐसे कई हैं तब तो ठीक है, तब आप कह सकते हैं ठीक है भाई मार्केट में इस टाइप के बहुत सारे हैं, हमारा जाएगा, ज़्यादा केपेबल है और ज़्यादा सस्ता है, उसको आप एक्सपोर्ट कर दीजिए, क्योंकि अदरवाइज दूसरे बंदे दूसरा ले लें।
हाँ। नहीं ये कम केपेबल हो और इससे बेटर हमने पहले से ही बना के अपने पास रखा हो।
अपने लिए तो कुछ और इंटरनली हर एक कंट्री के पास होता है जो किसी को बताते नहीं, किसी को देते नहीं है।
बहुत होगा जो हम बताया भी नहीं होगा हमने, पब्लिक को नहीं पता होगा।
तो दोस्तों ये थी हमारी आज की video. सबसे पहले तो khan sir की बात करें, वो इतनी अच्छी तरीके से ग्राफिक ग्राफिक्स के साथ समझाते हैं कि किसी को भी समझ में आ जाएगा। उनके स्टूडेंट्स लकी है कि इन जैसे टीचर्स उनको मिले हैं, और अच्छी बात है कि ये अपने videos यूट्यूब पे भी डाल सकते हैं ताकि हम भी उसमें से आ, कुछ सीख सकते हैं। तो अगर आपने उनके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, आप उनको उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और जहाँ तक बात रही tapas drone की, तो बहुत ही ज़बरदस्त ड्रोन है और मेड इन इंडिया है, वो प्राउड वाली बात है। और ये सब जो टेक्नोलॉजीज़ भी यूज़ की है वो हमारे देश की ही है, DRDO और, और भी ऐसी संस्था है जिन्होंने डेवलप की है और HAL के साथ मिलके ये ड्रोन बना रहा है। तो यही फ़ायदा है कि अगर हम इंडिया में बनाते हैं तो कई सारी ऐसी कंपनीज या गवर्नमेंट की जो इंस्टीट्यूशंस है वो मिलकर इसको डेवलप कर सकती है। और अगर किसी देश के साथ हमारा रिलेशन बिगड़ भी जाए तो इस जैसी प्रोडक्ट्स पे उसका कोई असर नहीं होता, क्योंकि हमें उस देश से जिस देश से हमने लिया है उस पर हम डिपेंडेंट नहीं है। तो हमारी खुद की टेक्नोलॉजी का ये भी फ़ायदा है और हमारे फॉरेन रिजर्व्स भी बच सकते हैं। और अगर ये हम हमारी अपनी ज़रूरियात पूरी कर सकते हैं इस ड्रोन की, तो हम एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं, दूसरे देशों से पैसे भी कमा सकते हैं इसको बेचकर। और इसमें कितनी सारी टेक्नोलॉजीज लगाई है, वो रेडर में लेज़र भी है, इंफ्रारेड भी है, सर्वे सिंथेटिक वाला भी है। तो बहुत ही अच्छी बात है कि इतनी सारी जो टेक्नोलॉजी हमने डेवलप की है वो हम ऐसे ही यूज़ में लगा रहे हैं। तो आपके क्या विचार है वो हमें comment सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। अगर video पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना भी मत भूलिए।